उप मुख्यमंतरी ब्रजेश पाठक ने अपने सोशल मीडिया एकाउंट एक्स पर अपने नाम के आगे सर्वेंट लिख दिया सपा मुख्यावा पूर्व मुख्यमंतरी अखलेश यादो द्वारा पाठक को सर्वेंट डिफ्टी चीफ मिनिस्टर कहे जाने के बाद उन्होंने ये कदम उठाया है ब्रजेश पाठक का कहना है कि जन्ता का नौकर होना गर्व की बात है गौरतलब है कि सपा प्रमुक अखलेश यादों ने ब्रिस्पतिवार को मीडिया को दिये बयान में ब्रजेश पाठक को सर्वेंट डिफ्टी सियम करार दिया था इस पर उप्रमुक मंतरी ब्रजेश पाठक ने जन्ता का नौकर बताने के लिए अखलेश को धन्यवाद दिया उन्होंने कहा कि अखलेश को आम जन्ता से कोई लेना देना नहीं है सिर्फ कोरी बयान बाजी करना जानते हैं साथी कहा कि अखलेश तो राज परिवार से हैं, उनके पिता कई बार मुख्य मंत्री रहे, वे स्वयम भी सीयम रहे हैं दरहसल ब्रजेश पाठक ने अखलेश यादो के लखनो के जैप्रकाश नराण इंटरनेशनल जीपी अनाइसी का गेट फांदने को लेकर तंज कसा था पाठक ने कहा था कि समाजवादी पार्टी को अराजकता और गुंड़ई पसंद है, ये बात सपा मुख्या के आचनड से भी सिद्ध हो गई इसके साथी ब्रजेश पाठक ने अखलेश को एशन गेम्स में जा कर भारत के लिए मेडल लाने की भी नसियत देडाली थी उन्होंने कहा था कि वो यानि अखलेश यादो कूदने में अच्छे हैं ही डिप्टी सीम के इस बयान पर जब अखलेश यादो से सवाल पूछा गया तो उन्होंने कटाक्ष करते हुए ब्रजेश पाठक को सरवेंट डिप्टी सीम कह दिया अखलेश ने कहा हम सरवेंट डिफ्टी चीप मिस्टर की बातों का जवाब नहीं देते क्योंकि अगर कोई जिम्मेदार है तो वो सिर्फ सीम है अब अखलेश यादो के बयान के बाद डिफ्टी सीम ब्रजेश पाटक ने पूर्व में ट्विटर और अब एक्स पर अपने नाम के आगे सरवेंट लगा लिया है इस कदम को उनकी सोची समझी रणनीती का हिस्सा माना जा रहा है पत्रकारों से बाचित करते हुए अखलेश यादों ने कहा कि दोनों डिफ्टी सीम को सीम योगी काम नहीं करने दे रहे हैं यही उनका दर्द है जिसे हमने सामने रख दिया उन्होंने मीडिया से बातचीत में कहा कि अगर डिपटीसीम ब्रजेश पाठक वाकई में जंता के सेवक हैं तो उन्हें जंता की सच्चे अर्थों में सेवा करनी चाहिए, अस्पतालों की हालत सुधारनी चाहिए, उन्होंने कहा कि यह भी देखा जाए कि डिपटीसीम पार्थट के सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर खुद को सर्वेंट लिखना आप किस नजरीय से देखते हैं हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं